नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, PGT Hindi का एग्ज़ाम अगर आपका भी है तो ये वाला जो वीडियो है ये आपके लिए ही है, क्योंकि इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं लगभग 80 प्रश्न जो कि इस एग्ज़ाम के आधार पर बनाए गए हैं, जो भी आपका ये कल के दिन होने वाला है। तो I hope ये आखिरी जो मॉक टेस्ट है ये आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा और इससे आप जो है थोड़ी बहुत चीज़ें समझ भी सकते हैं कि कैसे प्रश्न जो हैं वो आपको यहाँ से बन सकते हैं। हालांकि इसमें ज़्यादातर जो प्रश्न हैं हिंदी साहित्य साहित्य से लेकर के और दूसरा आपका जो भी नया पैटर्न है उसके आधार पर हैं। लगभग 80 प्रश्न इसमें रखे गए हैं और जो आपका बीएड पोर्शन है वो इसमें नहीं है। तो I hope कि आप लोग इससे कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर सीखेंगे और ये आपके लिए उपयोगी साबित रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है यहाँ पर, गौड़ बहो के लेखक कौन हैं? ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। देखिए, आप सब लोग जानते हैं कि गौड़ बहो जो रचना है ये वाक्पति राज जी की है। वाक्पति राज की ये किस भाषा में लिखी गई रचना है ये भी आपको पता होना चाहिए। ये प्राकृत की रचना है। एंड इसके साथ साथ हेमचंद्र की शब्दानुशासन, शालिवाहन की जो गाथा सप्तशती, गाथा से याद रख लेना कि ये प्राकृत का अपना छंद रहा है, जबकि दोहा या दूहा जो है वो अपभ्रंश का छंद माना जाता है। प्राकृत का जो छंद था वो गाथा छंद रहा और शालिवाहन का जो समय रहा वो पहली शती के आसपास माना जाता है। वररुचि इसके बाद और आते हैं, इन्होंने प्राकृत प्रकाश नामक रचना लिखी थी, जबकि हेमचंद्र ने प्राकृत व्याकरण भी जो है वो लिखा था। ठीक है, तो यहाँ से आप इसको इस तरीके से याद रख सकते हैं। बाकी इसके अलावा यहाँ पर जो आपके वाक्पति राज हैं, वाक्पति राज की जो रचना गौड़ बहो रही है देखना, इसमें एक चीज़ और आप ध्यान में रखेंगे कि जो वाक्पति राज ने माना था कि समस्त भाषाएं जो निकली है वो किससे निकली है, वो प्राकृत से ही निकली है। इस बात को भी याद रखना है। तो ये था पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आधुनिक हिंदी का वर्गीकरण संबंध सूचक परसर्गों के आधार पर किसने किया था? तो यहाँ पर आप सब लोग जानते हैं देखना कि जो आधुनिक हिंदी रही है उसका वर्गीकरण अलग अलग लेखकों ने अलग अलग आधारों पर किया है। किसी ने इसको क्षेत्रीय, बाह्य और आंतरिक क्षेत्र इस प्रकार से किया है, किसी ने जो है इसको थोड़ा सा अलग तरीके से किया है। ठीक है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि संबंध सूचक जो परसर्गों के आधार पर इसका वर्गीकरण किया था वो किसने किया था? ये किया था सीताराम चतुर्वेदी ने। जितने भी यहाँ पर नाम हैं इन सबने किसी न किसी आधार पर आधुनिक हिंदी भाषाएं जो रही हैं उनका वर्गीकरण किया है। एक प्रश्न कई बार ऐसे भी पूछा जाता है देखना कि सबसे पहले आधुनिक हिंदी का जो वर्गीकरण था वो किसने किया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं का विकास जो है वो कब से प्रारंभ माना जाता है, इस चीज़ को भी याद रखना है। शिकारनामा के लेखक कौन हैं? शिकारनामा ये जो आपका दक्षिणी गद्य है देखना, वहां से प्रश्न पूछा गया है और यहाँ से अक्सर एक आधा प्रश्न बनता ही बनता है। अभी लास्ट टाइम जो एग्जाम हुआ था उसमें आपने तिलावतुल वजूद नामक एक रचना पढ़ी थी कि वो किसकी है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है शिकारनामा, तो यहाँ से अक्सर आता ही रहता है प्रश्न, चाहे वो एल टी टेट हो, चाहे यूजीसी नेट हो, या फिर आपका पीजीटी हो, एल टी कमीशन हो।
ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा ये होगा ख्वाजा बंदा निवाज गेसूदराज। गेसूदराज की बहुत सारी रचनाएं रही हैं, देखना दक्षिणी गद्य में, उसको एक बार आपको जरूर देखना है और ये दक्षिणी गद्य के प्रारंभिक चरण का लेखक माना जाता है। दूसरी तरफ सदल मिश्र हैं, इसकी रचना थी नासिकेतोपाख्यान, जिसे चंद्रावली के नाम से भी जाना जाता है, एक बार उसको भी देखना है। लल्लू लाल, ये भी आपके जो हैं एक हिंदी के प्रारंभिक आचार्यों में से एक महत्वपूर्ण नाम माना जाता है, देखना। भाषा मुंशी के तौर पर ये फोर्ट विलियम कॉलेज में भी रहे, जिन्हें नियुक्ति 1802 में मिली थी और इनकी रचना थी प्रेम सागर, और जिसमें खड़ी बोली हिंदी का पहला उल्लेख हमें मिलता है। ये चीज़ आपको याद रख लेना, खड़ी बोली शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले प्रेम सागर में ही हुआ। मुल्ला वजही, इनकी रचना का नाम था सबरस, सब रस, उसको भी आप एक बार याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर, आम फहम और भाषा नागरी लिपि के पक्ष में कौन थे? तो यहाँ पर आम फहम या खास पसंद भाषा, इसका उपदेश जो दिया था ये दिया था राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। इन्हें सितारे हिंद की उपाधि जो है वो किसने दी थी? अंग्रेजों ने दी थी। और इसी बात से आ, मतलब आ, इसी बात के विरोध में भी नहीं आप कह सकते कि इसी की तर्ज पर भारतेंदु जो हरिश्चंद्र रहे हैं, देखना बाबू हरिश्चंद्र, उनको भारतेंदु की उपाधि देने की मांग जो है भारतेंदु मंडल के लेखकों ने उठाई थी और उन्हें जो है भारतीय चांद कहा गया था जब इन्हें सितारे हिंद बोला गया था। तो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ये उर्दू के पक्षधर नहीं थे, बल्कि उर्दू मिश्रित हिंदी के पक्षधर माने जाते हैं। ये चीज़ आपको जरूर याद रख लेनी है। जबकि राजा लक्ष्मण सिंह जो रहे हैं ये संस्कृत निष्ठ हिंदी के पक्षधर माने जाते हैं। अमीर खुसरो ये हिंदी के आरंभिक कवि माने जाते हैं, देखना आदि कवि, खड़ी बोली हिंदी का आदि कवि इसे माना जाता है। श्रद्धाराम फिलौरी भी हिंदी के प्रबल समर्थकों में से एक नाम मानते हैं। ठीक है, इसको भी याद रख लेना है। तो यहाँ पर हिंदी के समर्थन में ये सारे ही लेखक रहे, देखना, और देवनागरी लिपि। सही क्रम यहाँ पर आपको बताना है कि इनमें से सही क्रम क्या रहा। तो यहाँ पर प्रजाहितैषी है, बंगदूत है, समाचार सुधा वर्षण है, उदंत मारतंड है। आप सब लोग जानते हैं उदंत मारतंड सबसे पहले ही आएगा। तो यहाँ पर जहाँ कहीं भी आपको डी पहले पहल दिखे तो वो आपका क्या हो जाएगा, आ, सबसे पहला हो जाएगा। तो उदंत मार्तंड 1826, उसके बाद बंगदूत अठारह सौ उनतीस, तो डी के बाद बी आ जाएगा, ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि यहाँ भी है, यहाँ भी है। अब देखते हैं आगे क्या होगा। उसके बाद समाचार सुधा वर्षण ये अठारह सौ चौवन में है और लास्ट में आएगा प्रजा हितैषी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। पहले क्या होता था कि पहले आपको ये ऐसे प्रजा हितैषी दिया रहेगा, फिर समाचार सुधा वर्षण दिया रहेगा, ऐसे पूछा जाता था। लेकिन अब जो है ये इस तरीके से पूछा जाने लगा है जो यूजीसी नेट के पैटर्न के आधार पर प्रश्न यहाँ पर रखा था। तो अभी जो पेपर आपका सिलेबस चेंज हुआ है, हो सकता है इस तरीके से अब प्रश्न पूछा जाए। अगर तो रखे जाते हैं ऐसे क्रमानुसार ही, ये देखना चाह रहा हूँ ऑप्शन में, तब तो ठीक है। अगर ऐसे कूट में आ जाए तब थोड़ा सा इसमें ध्यान से करना है, इसको कई बार इसमें गलतियाँ हो जाती हैं। ठीक है, तो इसको आप एक बार ज़रूर देखेंगे।
अगला प्रश्न है सही क्रम वाला ही, लगभग चार पांच क्वेश्चन आपको सही क्रम से रहेंगे देखना, जो पहले पूछे जाते थे। मैंने भी यहाँ पर इस मॉक टेस्ट में इतने ही क्वेश्चन जो है यहाँ पर आपको रखे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर राजभाषा आयोग आया, उसके बाद राजभाषा अधिनियम बना, फिर राजभाषा संकल्प है, फिर राजभाषा नियम है, यानी कि ए बी सी डी ही इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ये तो एक बार इसको देखना, ये यूजीसी नेट में भी पूछा हुआ प्रश्न है। सही क्रम आपको बताना है। अगला जो प्रश्न है एक बार फिर से, सबसे पहले है यहाँ पर ध्वन्यालोक, फिर काव्यादर्श, फिर दशरूपक, फिर साहित्य दर्पण। तो यहाँ पर साहित्य दर्पण ये आपका चौदहवीं शती में है, दशरूपक जो है ये आपके पास जो आ, आपका धनंजय की रचना है, देखना इसको भी आप एक बार देखिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या होना चाहिए आपका, इनमें से काव्यादर्श जो दंडी की रचना है, देखिए ऑप्शन नंबर बी, तो बी में सबसे पहले ऑप्शन बी में ही बी है सबसे पहले, बाकी वहीं से आपको ये निकल जाना था। इसके बाद ध्वन्यालोक आनंदवर्धन की है, उसके बाद जो है आपका दशरूपक आएगा, फिर साहित्य दर्पण आएगा। ठीक है, आनंदवर्धन जो है वो आपके नौवीं शती के आसपास रहे, दशरूपक दसवीं शती के आसपास। ठीक है, ऐसे करके आप इसको याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर है, देखिए अंधेर नगरी नाटक के दृश्यों का सही क्रम, यहाँ से जरूर प्रश्न आता है, देखना एक बार इसको आपने देखना है। टोटल कितने इसमें दृश्य हैं ये भी आपको बताना है, लेकिन यहाँ पर चार ही रखे गए हैं, देखना इन चारों को आपको क्रमानुसार बताना है। सबसे पहले राजसभा, फिर बाजार है, फिर बाह्य प्रांत, फिर शमशान है। इतना तो सही है कि शमशान ही आखिरी है इसमें, तो ए और डी में से ही कोई ऑप्शन आपका हो सकता है, लेकिन राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर इसका ए हो जाएगा, क्योंकि सबसे पहले आता है बाह्य प्रांत, फिर उसके बाद आएगा यहाँ पर आपका बाजार, फिर आएगा राजसभा और फिर आएगा शमशान। एक चीज़ ध्यान रख लेना कि वो उसको राजा को जो फांसी लगती है वो कहाँ पर, शमशान में ही है ना, इसको भी याद रखिएगा। उषा प्रियंवदा के जो उपन्यास हैं उनका सही क्रम आपको बताना है। उषा प्रियंवदा के जो उपन्यास हैं देखना, यहाँ पर सबसे पहला इसका उपन्यास था पचपन खंभे लाल दीवारें, उसके बाद ध्रुव को कोई नहीं राधिका, फिर शेष यात्रा और फिर अंतर्वशी, यानी कि डी सी बी ए इसका राइट आंसर है, ऊपर से नीचे की ओर। ऐसे करके आपको यहाँ पर जाना था, थोड़ा सा इसको घुमा फिरा दिया था, बाकी यही रहेगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये थे क्रमानुसार वाले प्रश्न, कहीं से भी पूछे जा सकते हैं देखना। यहाँ पर कुछ प्रश्न भाषा से रखे थे, कुछ प्रश्न मैंने आपको उपन्यास से रखे थे क्रमानुसार वाले में, कुछ प्रश्न जो है आपको भारतीय काव्यशास्त्र से थे, है ना। आपको कहीं से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर एक आपको डेमो के तौर पर था कि आपको ये प्रश्न भी मिल सकते हैं। और जो आपकी निर्धारित रचनाएं हैं उनसे भी पूछा जा सकता है देखना, जैसे कि हमने एक प्रश्न रखा भी था यहाँ पर, अंधेर नगरी नाटक के जो दृश्य हैं उनको आपको बताना था। जब किसी क्षेत्रीय बोली में साहित्य की रचना का विस्तार होता है तो उसे किस नाम से जाना जाता है, तो ये तो आसान सा क्वेश्चन है, उपभाषा के नाम से उसको जानते हैं हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो प्रश्न है, देवनागरी लिपि में सुधार करने का सर्वप्रथम व्यक्तिगत प्रयास किसने किया था? जो सर्वप्रथम व्यक्तिगत प्रयास था ये था महादेव गोविंद रानाडे के द्वारा, जबकि दूसरा जो प्रयास रहा ये रहा लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। हालाँकि काका कालेलकर ने भी किया, लेकिन वो एक संस्थागत प्रयास रहेगा कालेलकर समिति के नाम से जिसे हम जानते हैं। बाद में सुनीति कुमार चटर्जी ने भी प्रयास किए थे। तो एक बार आप इनको जरूर देखिएगा देवनागरी लिपि के संदर्भ में, क्योंकि ये भी आपके पाठ्यक्रम में शामिल है। देखना थोड़ा सा प्रश्न यहाँ से भी आपको बन सकता है। इसके संदर्भ में लेखकों के क्या मत रहे हैं उनको भी एक बार जरूर देखना। हिंदी साहित्य का मौखिक इतिहास के लेखक कौन है, ये आपका आंसर रहेगा इनमें से कोई नहीं। मौखिक इतिहास लिखा नहीं था, ये संपादित किया था, इसको भी आप एक बार देखिए। शुक्ल के अनुसार विद्यापति किसके दरबार में रहे? यहाँ पर जो शुक्ल थे देखना ये थे शिव सिंह। हालाँकि जो डॉक्टर बच्चन सिंह हैं उन्होंने कीर्ति सिंह भी माना है, गणेश्वर को भी माना, लेकिन यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल जब लिखा जाएगा तो शिव सिंह के आश्रय में ही ये रहे, इसको आप एक बार ध्यान में रखिए। रेवंतगिरी रास के लेखक कौन हैं? जो रेवंतगिरी रास है देखिए इसके लेखक जो रहेंगे ये रहेंगे आपके विजयसेन सूरी। रेवंतगिरी रास में ही श्री कृष्ण का उल्लेख भी हमें देखने को मिलता है और साथ ही साथ इसमें प्राकृतिक सुंदरता का वर्णन भी हमें देखने को मिलता है, यानी कि प्राकृतिक सौंदर्य की बात भी यहाँ पर रही विजयसेन सूरी। अगला जो प्रश्न है, किसकी शिष्यता कई सिद्धों ने स्वीकार की? ये प्रश्न भी सिद्ध साहित्य से यानी कि आदिकाल से ही प्रश्न पूछा गया है देखना, तो इसमें आएगा कण्हप्पा। कण्हप्पा जो है ये कवित्व और पांडित्य में बेजोड़ थे, जो कि राहुल सांकृत्यायन ने कहा था, इसको आप एक बार जरूर देखिएगा। सरहप्पा जो है सिद्धों में सबसे पुराने थे एंड लुईपा जो है इनका स्थान सबसे ऊंचा रहा। डोम्भिपा ये इतना इसमें नाम नहीं रहेगा। पृथ्वीराज रासो का छप्पय छंद आज के किस छंद का रूप माना जाता है? तो यहाँ पर आपको सिंपली रखना कवित्त, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा सकता है आपको। खुसरो के संबंध में शुक्ल का कथन नहीं है, यहाँ से तो आता ही आता है प्रश्न देखना। खुसरो का लक्ष्य जनता को धर्मोपदेश देना था, नहीं, खुसरो का उपदेश जो है मनोरंजन करना था मुख्य रूप से। खुसरो का ध्यान साहित्यिक भाषा की ओर अधिक था, नहीं, खुसरो का ध्यान जो है आम बोलचाल की भाषा की ओर जो है वो ज़्यादा रहा। ये अवधि के अच्छे ग्रंथकार अपने समय के नामी कवि थे, अवधि के नहीं थे, ये फारसी के थे। यानी कि यहाँ पर ये सारे ही कथन जो हैं ये गलत हैं और जो जो मैंने इसमें छिटपुट बदलाव किए वो आपको याद रख लेना है कि खुसरो का लक्ष्य मुख्य रूप से क्या था, जनता का मनोरंजन करना था, इसका ध्यान आम बोलचाल की भाषा की ओर था और ये फारसी के अच्छे ग्रंथकार माने जाते हैं। अवधि के अच्छे ग्रंथकार अगर पूछें तो वो नूर मोहम्मद को इसने कहा था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, भगवान के प्रति अनन्यगामी एकांत प्रेम का नाम भक्ति है, यह कथन किसका है? तो ये कथन था हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, इसको आप याद रख लीजिए। जबकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्ति को श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम बताया है, इसको आप ध्यान से एक बार देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर एक बार फिर से है, मन मेरी सुई तन मेरा धागा, खेचर जी के चरणन में नामा सीपी लागा, यानी कि नामदेव की ये पंक्ति हो जाएगी। और ये भी बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है देखना, यहाँ पर जितने भी ये नाम हैं इनकी पंक्ति अक्सर आपको पूछी जाएगी, तो एक बार आपने उसको जरूर देखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस निर्गुण कवि को व्यर्थ की तुकबंदी और उटपटांग बानी रुचिकर नहीं थी? मोस्ट प्रश्न है ये भी, कई बार पूछा जाता रहता है। सुंदरदास, इसको आप देखिएगा, श्रृंगार रस के घोर विरोधी ये माने जाते हैं और इन्होंने कहा भी था कि बोली वे तब जब बोलने की बुद्धि होए। दशम ग्रंथ के लेखक कौन थे? तो दशम ग्रंथ जो है सिखों के जो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, इन्होंने ही लिखी थी, इसको आप याद रखिएगा। गुरु अर्जुन देव ने बारह खड़ी इत्यादि जो रचनाएं थी वो लिखी थी और गुरु ग्रंथ साहब के संपादन भी इन्होंने ही किया है। ठीक है, गुरु नानक देव की तो जो आपका नसीहतनामा इत्यादि जो रही हैं उनको आप एक बार देख लीजिए। इसके अलावा बाईसवां प्रश्न है, सूफियों के अनुसार मनुष्यों के चार विभागों में शामिल नहीं है, तो इसमें आएगा आपका लाहूत। लाहूत जो है ये इसमें शामिल नहीं है, जबकि नफ्स, क्लब और रूह ये इसमें रहेंगी। लाहूत जो है ये मारिफत का ही दूसरा नाम है, देखना सूफी प्रेमाख्यानक में। और मारिफत क्या है ये आप सब लोग जानते हैं। मारिफत जो है साधक की <clears throat> अवस्था मानी जाती है, जो चौथी अवस्था जिसको हम सिद्धावस्था के नाम से भी जानते हैं, इसको भी आप याद रखिएगा, जिसको हम इश्क मजाजी से इश्क हकीकी कहते हैं। मधुमालती किस प्रेमाख्यानक काव्य के नायक की नायिका है? यह भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है। तो यहाँ पर पूछा है मधुमालती किस प्रेमाख्यानक काव्य के नायक की नायिका। और प्रेमाख्यानक काव्य जो है देखना वो कौन है, यहाँ पर आपको ये सिंपल सा याद रख लेना है। ठीक है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका मधुमालती ही। प्रश्न किस तरीके से पूछा गया, मधुमालती किस प्रेमाख्यानक काव्य के नायक की नायिका है? तो मधुमालती के नायक की नायिका ही है ना, मंझन मत करना इसका। अगर डायरेक्ट ऐसा प्रश्न होता कि ये मधुमालती जो है किसकी नायिका है, ठीक है, तो तब भी इसका आंसर मधुमालती ही रहेगा। लेकिन नायक की नायिका पूछा तो मंजन ना समझते हुए आपको इसमें ये याद रख लेना किस प्रेमाख्यानक काव्य के नायक की नायिका है, तो ये हो जाएगी मधुमालती ही। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर भक्ति काल को वेद वाक्य किस ग्रंथ, भक्ति काल का वेद वाक्य किस ग्रंथ को कहा जाता है? तो ये पद्मावत जो मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है उस, इस ग्रंथ को कहा गया है। और ये किसने कहा था? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। ये भी इंपॉर्टेंट है। और जबकि रामचरितमानस को क्या बोला गया था, इसको तो बाइबिल कहा गया है, ये आपको देखना है। सत्यवती कथा ईश्वरदास की रचना है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर दक्षता भक्ति का आगार किसे कहा जाता है? तो दक्षता भक्ति का आगार जो है रामानंद है। जबकि जो आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी थे इन्होंने इसको क्या कहा था? आकाश धर्मा गुरु कहा था, जो पहले प्रश्न पूछा गया था देखना, लेकिन यहाँ पर इस बार जो है दक्षता भक्ति का आगार रखा गया है। अच्छाप का जहाज सूरदास को कहते हैं, तुलसीदास को क्या कहा था? चंद्रमा कहा जाता है हिंदी साहित्य का, और नाभादास को आप सब लोग जानते हैं जो जो नाभादास रहे उन्होंने इसको कहा था, ठीक है। इसको ये जो आपके नाभादास जो है भक्तमाल परंपरा के लेखक रहे, इसको देखना है, ठीक है। तो इनको भी प्रश्न में आपको पूछा जा सकता है। इनकी वाणी की पहुंच मनुष्य के सारे भावों और व्यवहारों तक है, यह कथन शुक्ल, यह कथन किस भक्त कवि के संबंध में है? शुक्ल जी का। तो ये तुलसीदास के संदर्भ में इन्होंने कहा है, इसको आप एक बार जरूर देखिएगा। तो यहाँ पर ये कहते हैं कि इनकी पहुंच मनुष्य के सारे भावों और व्यवहारों तक है। शुक्ल ने तुलसी के बारे में क्या कहा है वो जरूर पढ़ना है, ना सिर्फ तुलसी के बारे में, कबीर, जायसी, सूर, इनके बारे में भी। भंवर गीत के लेखक कौन हैं? ये थे नंददास, और ये भ्रमर गीत परंपरा का ग्रंथ माना जाता है। देखना, इसके बाद दूसरा श्रेष्ठ ग्रंथ मानते हैं इसको सूर के बाद का। ध्रुवदास का संबंध किस संप्रदाय से रहा? तो ध्रुवदास में से रहे राधा वल्लभ संप्रदाय में, जबकि ध्रुवदास से आपको एक और प्रश्न भी पूछा जाता है, देखना, इसने बयालीस ग्रंथ लिखे थे और जिनके शीर्षकों में इसने लीला शब्द को जरूर जोड़ा है, तो बयालीस लीला ग्रंथ के नाम से इसने लिखा था। वल्लभ संप्रदाय में अष्टछाप के कवि आते हैं, इसको भी आप देखिएगा। हरिदासी संप्रदाय को सखी संप्रदाय के नाम से भी जानते हैं। रीतिकाल को साहित्य शास्त्रीय काल की संज्ञा किसने दी थी? ये थी, थी पृथ्वीनाथ कमल कुलश्रेष्ठ ने, जबकि डॉक्टर भगीरथ मिश्र ने इसको क्या कहा था? डॉक्टर भगीरथ मिश्र इसको बोलते थे रीति और श्रृंगार काल। रामकुमार वर्मा ने इसे क्या कहा था? कलाकाल की संज्ञा दी। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र इसे श्रृंगार काल की संज्ञा देते हैं, जबकि श्रृंगार काल नाम इसको सुझाया किसने था? यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सुझाया था। और रीतिकाल को रीतिकाल नाम सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दिया, जबकि जॉर्ज ग्रियर्सन ने इसको रीति काव्य किया, काव्य नाम दिया और साथ ही साथ इसने आर्स पोइटिका भी इसको कहा था जॉर्ज ग्रियर्सन ने। किस लेखक ने सतसई परंपरा का ग्रंथ नहीं लिखा? तो इनमें से बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है ये, भूषण ने सतसई परंपरा का ग्रंथ नहीं लिखा था। यहां रीतिकाल से आपको एक प्रश्न जरूर बनता है देखना कि किसने सतसई परंपरा का लिखा या फिर किसने जो है नक्शिक शीर्षक से ग्रंथ लिखा है या नहीं लिखा है, ऐसा प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है, उसको भी एक बार देखना है। बिहारी को दोहों का बादशाह कहने वाले जो विद्वान थे ये थे बलदेव उपाध्याय, इसको आप देखना है। और पदम सिंह शर्मा इन्हें कमलेश के नाम से जानते हैं, जिन्होंने सबसे पहले बिहारी और सादी की तुलना की थी और ये तुलनात्मक आलोचना के जनक माने जाते हैं, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, घनानंद के संबंध में शुक्ल का कथन कौन सा नहीं है? तो यहां पर लिखा है ये साक्षात रसमूर्ति और ब्रजभाषा काव्य के प्रधान स्तंभ रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। कविता इनकी भावपक्ष प्रधान है, सही है। ये वियोग के मूर्तिमान कवि हैं, ये इसका कथन नहीं है, ये डॉक्टर बच्चन सिंह का कथन है। ये उन बिरले कवियों में है जो भाषा की व्यंजकता बढ़ाते हैं, ये शुक्ल का ही है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वांग निरूपक ग्रंथ कौन सा है? अगर आपको लग रहा है दोस्तों कि यहाँ पर मुझसे कुछ गलतियां भी हो रही हैं तो आप उनको करेक्ट कर लेना, हो सकता है आगे पीछे कुछ थोड़ा बहुत हो जाए, अदरवाइज वैसे सारा ऐसा ही रहेगा। सर्वांग निरूपक ग्रंथ जो इनमें से है कविकुल कल्पतरु, और आपको ये बताना है कि कविकुल कल्पतरु के लेखक कौन रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आप लोगों के लिए। जबकि रसराज, जगत विनोद और श्रृंगार विलास जो है ये सर्वांग निरूपक ग्रंथ नहीं है।
रस निरूपक ग्रंथ हैं ये सारे के सारे। और जगत विनोद को तो श्रृंगार रस का सार ग्रंथ भी कहा जाता है शुक्ल के द्वारा। मयंक महिमा और पितृ प्रताप किसकी रचनाएँ हैं? तो मयंक महिमा और पितृ प्रताप ये हैं प्रताप नारायण मिश्र की। प्रताप नारायण मिश्र किस युग के लेखक हैं ये भी आपको बताना है, इंपॉर्टेंट। सॉरी, बद्री नारायण चौधरी, प्रेमघन, प्रेमघन और ये जितने भी लेखक हैं भारतेंदु युग के ही हैं। चलिए मैंने खुद ही बता दिया आपको, प्रेमघन की ये रचनाएं हो जाएंगी, इनको आप एक बार देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्य को जनसमूह के हृदय का विकास किसने कहा था? तो साहित्य को जनसमूह के हृदय का विकास कहने वाले जो विद्वान थे ये थे बालकृष्ण भट्ट। साहित्य के संदर्भ में प्रश्न कई बार जरूर पूछता है, एक बार आप इसको जरूर देखिएगा, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम, द्विवेदी युगीन विशेषता कौन सी नहीं है? तो नारीवाद की बात इन्होंने जरूर कही है, देखना नारी उद्धार की बात कहते थे ये। इतिवृत्तात्मकता तो द्विवेदी युग की सबसे प्रमुख विशेषता है। अति यथार्थवाद इसमें नहीं आएगा क्योंकि ये किसकी विशेषता है, ये है आपका जो प्रयोगवाद रहा उसकी प्रबंधात्मकता भी इसमें रही। अनग किस प्रकार की रचना है? पहली चीज तो ये याद रख लेना, ये मैथिली शरण गुप्त की रचना है और अनग जो है ये पद्य नाट्य यानी कि गीति नाट्य रहा है, ठीक है, इसको भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा इसने तिलोत्तमा और चंद्रहास नामक जो पद्य नाट्य जो है वो भी लिखे हैं। प्रिय प्रवास में कितने प्रकार के छंदों का प्रयोग किया गया है? तो इसमें आपके सात प्रकार के छंद हैं और ये संस्कृत के वर्णवितों पर आधारित रचना मानी जाती है, इसको भी आप याद रखिएगा। प्रिय प्रवास 1914 की रचना है। खड़ी बोली हिंदी में रचित प्रथम ये महाकाव्य माना जाता है, जबकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे महाकाव्य की संज्ञा नहीं दी थी। प्रिय प्रवास का अन्य नाम जो रहेगा ये रहेगा ब्रजांगना विलाप, और इसमें टोटल जो सर्ग कितने माने जाते हैं, सत्रह सर्ग माने जाते हैं, इसको भी आप याद रखिए। इसमें राधा, गोपियों और यशोदा, इन सब का विरह वर्णन हमें देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नाथुराम शर्मा शंकर किस युग के लेखक रहे हैं? तो ये आप सब लोग जानते हैं, ये हैं द्विवेदी युगीन लेखक, और इसमें राष्ट्रीयता का स्वर भी आपको देखने को मिलता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है। और इसकी सबसे महत्वपूर्ण रचना है गर्भरंडा रहस्य, जिसको आपको याद रखना है, जिसकी इसको उपाधि मिली थी कविता कामिनी कांत और भारतेंदु प्रज्ञेंदु, ठीक है, इसको भी आप याद रखिए। साहित्य सुधाकर भी इसको बोला गया था। वन वैभव किसकी रचना है? तो यहाँ पर है रूप नारायण पांडेय, इसको भी आप याद रखिएगा। जितने भी ये पांडेय रहे हैं देखना आपके जो द्विवेदी युग में, इनकी जरूर कुछ ना कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं रही हैं, एक बार उनको जरूर पढ़ के आपको जाना चाहिए। चक्रव्यूह किसकी रचना है? तो आधुनिक काल से ये प्रश्न पूछा गया है, यहाँ पर देखना रचना से संबंधित। चक्रव्यूह के रचनाकार जो हैं ये हैं आपके कुंवर नारायण जी। कुंवर नारायण किस सप्तक के लेखक हैं, इसको भी आपको एक बार जरूर बताना है, ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट हो सकता है, एक बार आप इसको देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर, अंधेरे में कविता को अस्मिता की खोज किसने कहा है? यहाँ से अंधेरे में जो कविता है यह पाठ्यक्रम में भी शामिल है, देखना, जो अलग से आपको निर्धारित रचनाएं रही हैं। और हालांकि यहाँ पर कम रखे हैं इसलिए क्योंकि हमने इससे पहले जो लाइव सेशन किया था उसमें भी कविता वाले भाग से बहुत सारे प्रश्न रख दिए थे, उनको भी आप एक बार जरूर देखिए, वैसे प्रश्न आपको बन सकते हैं। तो अंधेरे में कविता को यहाँ पर किसने बोला था ये? नामवर सिंह ने कहा था, इसको आप देखिएगा, इसको अस्मिता की खोज, ठीक है, इसको देखना है आपको। आरक्षित जीवन का काव्य इसको रामविलास शर्मा ने बोला था, है ना। अंतस्थल का विप्लव ये निर्मला जैन ने कहा है, सबने कहा है कुछ ना कुछ, उसको देखिएगा। हरी घास पर क्षण भर काव्य संग्रह में कितनी कविताएं हैं ये भी आपको बताना है यहाँ पर। तो हरी घास पर क्षण भर नामक जो काव्य संग्रह रहा है, पहली चीज़ तो ये याद रख लेना ये किसका है, ये अज्ञेय का है और इसमें लगभग 67 कविताएं जो है इनकी संकलित मानी जाती हैं और जो हरी घास पर क्षण भर कविता भी इसी में ही रही, ये मोस्ट है इसकी कविता, इसको आपने देखना है। नेक्स्ट है असाध्य वीणा किस प्रकार किस काव्य संग्रह में संकलित है, तो ये है आपका असाध्य वीणा भी इनकी लंबी कविता है, ये आपको देखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें अहम के विसर्जन की बात जो है वो की गई है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है ये है आपका आंगन के पार द्वार, और आंगन के पार द्वार के तीन भाग हैं, इसका तीसरा भाग जो है वो असाध्य वीणा के नाम से जाना जाता है। देखिएगा इसको एक बार आप जरूर, प्रारंभिक दो भाग क्या रहे हैं उनको भी आपको पता होना चाहिए। आंगन के पार द्वार पर इसको कौन सा पुरस्कार मिला था इसको भी आप एक बार जरूर देखिएगा, इस पर मिला था साहित्य अकादमी, और कितनी नावों में कितनी बार पर मिला था इसको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार। जबकि यहाँ पर असाध्य वीणा जो है, इसमें वीणा जो वादक रहे हैं जो उसको बजाता है देखना केश कंबली, उसको अन्य किन किन नाम से अभिहित किया गया है वो भी आपको देखना है। गुफा गेह हो गया, केश कंबली हो गया, प्रियंबद हो गया, ये भी आपको पता रखने हैं। और किस प्रकार की कविता है, लंबी है, और वीणा जो है वो किस वृक्ष से बनी है, तो ये भी आपको याद रख लेना, किरीटी नामक वृक्ष वृक्ष की। और ये किस कहानी के आधार पर जो है, कहाँ की कथा के आधार पर इसने ये कविता लिखी है, ये भी आपको बताना है। तीसरा सप्तक में शामिल कवि कौन सा नहीं है, तो आपको सिंपली याद रख लेना है, इसमें से भवानी प्रसाद मिश्र जो हैं ये दूसरे सप्तक के लेखक रहे हैं, तीसरा सप्तक में नहीं रहे। कुंवर नारायण, केदारनाथ सिंह और विजयदेव नारायण शाही ये जो है आपके तीसरे सप्तक में रहेंगे। नेक्स्ट है दुखी जीवन की कथा रही क्या कहूं आज जो नहीं कही पंक्ति के लेखक कौन है, तो यहां पर ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है, महादेवी वर्मा यहां पर मत करना। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इसकी जो रचना रही है देखना सरोज स्मृति, उसकी ये पंक्तियां रहीं। सरोज स्मृति जो है पहला शोकगीत है, ये आप सब लोग जानते हैं, लंबी कविता के नाम से भी हम उसको जानते हैं। सरोज स्मृति से हमने पिछले वाली प्रश्नोत्तरी में भी लगातार प्रश्न रखे हुए हैं, उनको आप एक बार जरूर देखिएगा। किस छायावादी कवि में बहुवस्तु स्पर्शनी प्रतिभा विद्यमान रही, तो ये थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, और ये बात भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही इनके बारे में कही है, ठीक है। और निराला जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखना, और सबसे ज़्यादा विरोध अगर किसी लेखक का हिंदी साहित्य जगत में हुआ तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का ही माना जाता है, और ये छायावाद के शलाका पुरुष भी माने जाते हैं, इसको भी आपको देखना है। एंड इसमें बुद्धि पक्ष की प्रधानता रही है। इनके पसंदीदा लेखक जो है वो थे तुलसीदास जी, ठीक है। हालांकि ये अद्वैत वेदांत पर आ, मतलब आ, का प्रभाव इनके ऊपर रहा। अमल धवलगिरी के शिखरों पर बादल को घिरते देखा है, यह पंक्ति किसकी है, तो बहुत ही सिंपल सी है देखना, अगर आपको पता है कि बादल को घिरते देखा है, ये पंक्ति, ये जो कविता है ये किसकी है, ये है नागार्जुन की। तो आप सिंपली इसको यहाँ पर क्या कर सकते हैं, बिल्कुल सही कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका नागार्जुन। यहाँ पर अमल धवलगिरी के शिखरों पर से एकदम से आप कामायनी की तरफ मत चले जाना, क्योंकि वहाँ पर भी ऐसी पंक्ति आती है ना एक छोटी सी, उसको ठीक करना है आपको। आगे है, समझदारी आने पर यौवन चला जाता है, जब तक माला गूंथी जाती है तब तक फूल कुम्हला जाते हैं। प्रस्तुत कथन चंद्रगुप्त नाटक के किस पात्र का है? यहाँ पर एक प्रश्न तो आपके लिए ये हो गया कि ये कथन जो है चंद्रगुप्त नाटक का है और इसके किस पात्र ने कहा है? चाणक्य ने ये बात बोली थी। चाणक्य के कथन बड़े इंपॉर्टेंट है देखना। इसने बोला था कि भाषा ठीक करने से पहले मैं मनुष्य को ठीक करना चाहता हूँ। ऐसे ऐसे कथन रहे ना इसके, उनको एक बार जरूर देखना है। और इसमें कार्नेलिया के जो गीत आते हैं उनको भी देखिएगा। कौन सा पात्र जो है आपका बंटी उपन्यास में नहीं है? तो इसमें जो निहाली है ये इसमें नहीं है। और अब आपको ये बताना है कि निहाली जो है ये किस रचना का पात्र रहा है या किस उपन्यास का। तहखानों में बंद अक्स किसकी रचना है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि तहखानों में बंद अक्स के लेखक कौन रहे हैं। ये हैं चित्रा मुदगल, और ये स्त्री विमर्श से संबंधित रचना इसकी मानी जाती है। और जितने भी ये लेखक रहे हैं, रमणिका गुप्ता हो गया, सुधा अरोड़ा हो गया, इनको भी आप एक बार जरूर देखिएगा। महिला लेखिकाओं में इनका नाम जो है ज़रूर शुमार हुआ है, इसको देखिएगा। महिला जो स्त्री विमर्श है उसके ऊपर इन्होंने लिखा। किसी पुरुष द्वारा महिलाओं के पक्ष में लिखी गई प्रथम प्रसिद्ध पुस्तक जो है वो कौन सी रही, इसको आपको अब बताना है। तो ये था सब्जेक्शन ऑफ विमन, इसके लेखक कौन रहे हैं ये आपको पता करना है। सब्जेक्शन ऑफ विमन, इस, इसके लेखक एक बार इसको बताइएगा। प्रसिद्ध दलित पत्रिका अपेक्षा के संपादक कौन रहे हैं? ये पहले भी प्रश्न पूछा जा चुका है देखना किसी पेपर में। तो ये थे तेज सिंह। मोहनदास नैमिश्राय ने तो बयान पत्रिका लिखी थी, ये भी आपको देखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ से, लिखी नहीं सॉरी संपादित की थी। सही मिलान बताइए, तो यहाँ पर सही मिलान जो है देखना ये क्या हो जाएगा। जाति एक विमर्श जयप्रकाश कर्दम, बिल्कुल सही बात है। आज का दलित साहित्य तेज सिंह इंपॉर्टेंट है। दलित साहित्य के प्रतिमान डॉक्टर एन सिंह, अंतहीन बेड़िया माता प्रसाद गुप्त, यानी कि सभी यहाँ पर सही हैं। एक बार इनको देखना है क्योंकि दलित साहित्य से संबंधित भी आपको अलग से अब पाठ्यक्रम में शामिल है चीजें, उनको देखना। कौन सी रचना धर्मवीर भारती की नहीं है? तो यहाँ पर सिद्ध साहित्य है, प्रगतिवाद एक समीक्षा है। फिलहाल जो फिलहाल है देखिए ये किसकी है, अशोक वाजपेयी की रचना है, इसको आप देखना, ये भी मोस्ट प्रश्न हो सकता है आप लोगों के लिए। दूसरी सतह किस विधा की रचना है? जो दूसरी सतह है देखिए ये किस विधा की रचना है, ये रहेगा आपका निबंध विधा की रचना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। दूसरी सतह के लेखक कौन है ये आपको बताना है कि इसके लेखक कौन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, इसको देख लीजिएगा। नाखून क्यों बढ़ते हैं यह प्रश्न लेखक से किसने किया? तो नाखून क्यों बढ़ते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध है, किस प्रकार का निबंध है, यह है आपका ललित निबंध। ललित निबंध में क्या होता है जिसमें लेखक अपने जीवन के अनुभवों अनुभवों को जो है मार्मिकता मार्मिकता या आप ये कहें कि रोचकता के साथ पाठकों के समक्ष प्रस्तुत करता है। तो छोटी बेटी ने जो है ये प्रश्न इससे पूछा था। यहाँ पर प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि नाखून बढ़ना किसकी निशानी है, तो ये पशुता की निशानी जो है वो मानी जाती है। दो प्रश्न यहाँ से और बने हैं जो हमने पिछली जो प्रश्नोत्तरियां रही हैं उनमें डिस्कस किए थे, देखना कि कहाँ के लोग जो हैं वो छोटे नाखून पसंद करते थे और किस देश के लोग जो है लंबे लंबे नखों को रखते थे। ये प्रश्न भी आपको पता होना चाहिए, यहाँ से आता है। शुक्ल के अनुसार नाद सौंदर्य से कविता की आयु बढ़ती है या घटती है? तो शुक्ल ने माना है कविता क्या है नामक निबंध में कि इससे कविता की आयु जो है वो बढ़ती है। प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। ये जो पंक्ति है किस निबंध में आई है? तो ये थी भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है, देखना। इसमें भारतीयों की जो आलस्य है, ठीक है, और जो जितनी भी समस्याएं रही हैं उनके ऊपर उसने कुठाराघात किया है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर याद रखिएगा, भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है। तीन और लेखकों की यहाँ पर पंक्तियाँ आई हैं जिसमें से चंदबरदाई का नाम भी आता है, दो और विद्वान रहे हैं, उनको भी देखना है कि किस किस की पंक्तियाँ जो हैं इसमें आई हैं। निबंध विचारों, कथाओं और उद्धरणों का मिश्रण है, यह कथन किस पाश्चात्य विद्वान का रहा है? तो ये जो कथन रहा देखना, यहाँ पर आप याद रखेंगे ये था मानतेन का कथन। इंपॉर्टेंट है कि निबंध के संदर्भ में लेखकों के मत क्या रहे हैं, खासकर जो पाश्चात्य चिंतक हैं, इनको आप एक बार जरूर देखिए। यहाँ से भी प्रश्न पुराने पेपरों में पूछा गया है, तो इसको आपने जानना है। पत्नी कहानी में पत्नी का नाम क्या है? तो ये तो इजी क्वेश्चन है, सुनंदा नाम है। लतिका परिंदे में है, मालती ये रोज कहानी की है, शकुन जो है ये उपन्यास जो आपका आपका बंटी है उसकी पात्र रही है। तो यहाँ पर सुनंदा होगा 61 का ए ऑप्शन। होम सिकनेस की ही एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज किसी डॉक्टर के पास नहीं है, यह कथन किस कहानी का है? तो आपको ये बताना है, यह है परिंदे कहानी का। और यहाँ पर आपको ये बताना है कि परिंदे के किस पात्र ने यह कथन कहा था कि होम सिकनेस ही एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज डॉक्टर के पास नहीं है। लाली लाली डोलिया में लाली रे दुल्हनिया पान खाए, प्रस्तुत गीत किसका है? अब पहली चीज तो ये ध्यान रख लेना, ये जो गीत है देखिए ये किसका है, ये है आपका तीसरी कसम कहानी का गीत। तीसरी कसम कहानी में अधिकतर जो गीत थे वो थे हीरामन के, लेकिन यहाँ पर ये जो है ये बच्चों का गीत है, देखना इसको आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आता है, कानून मुंह से बाहर निकलने वाली चीज है, उसको पेट के अंदर डाल दिया जाना बेतुकी सी बात होने पर भी कुछ नयापन रखती है, प्रस्तुत कथन किस कहानी में आया है? तो ये ईदगाह कहानी का कथन है, इसको भी आप देखेंगे जब बच्चे जो है कानून की बातें कर रहे होते हैं उस वक्त का कथन बताया गया है ये। मेरे लिए सब भूमि मिट्टी है, सब जल तरल है, सब पवन शीतल है, प्रस्तुत कथन किस कहानी का है? आकाशदीप का है। आकाशदीप कहानी का यह कथन किस पात्र का है? तो ये चंपा ने कहा था बुद्धगुप्त से, इसको भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। एक और चीज आती है देखना, इस चंपा का ही कथन आता है इसमें कि स्त्री होना कोई पाप है। ये प्रश्न यूजीसी नेट में पूछा हुआ था, ठीक है, उसको देखना। नेक्स्ट है यहाँ पर हिडिंब उपन्यास के लेखक कौन थे? ये आप सब लोग जानते हैं, ये थे एस आर हरनोट, जिनका संबंध हिमाचल प्रदेश से रहा है और ये भी दलित उपन्यासकारों की श्रेणी में आते हैं, इसको देखिएगा।
नेक्स्ट है यहाँ पर, उम्र बीत जाने से कैशौर्य और यौवन नहीं बीत जाता। आपका बंटी उपन्यास में यह कथन किसका है? तो ये कथन जो है लेखिका का ही यहाँ पर रहता है, देखना ये पंक्ति। तो आपका बंटी किस प्रकार का उपन्यास है? ये बाल मनोविज्ञान पर आधारित कहानी, या यूँ कहें कि दाम्पत्य जीवन में जो जो कड़वाहट आ जाती है उसके बाद जो बच्चों को किस तरीके से परेशानियों का सामना करना पड़ता है, इस पर आधारित ये उपन्यास रहा है। बहुत ही मार्मिक उपन्यास है। तमस का कौन सा पात्र कम्युनिस्ट पार्टी से संबंधित था? तो इसका जो राइट आंसर है देखिए ये है देवदत्त। जबकि देवव्रत जो रहा ये आरएसएस का कार्यकर्ता है और देवराज जो है ये कांग्रेस का कार्यकर्ता रहेगा। ठीक है, इसको आपने देखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर, इनमें से कौन सा पात्र शेखर एक जीवनी का नहीं है? तो शेखर एक जीवनी का जो पात्र नहीं है ये है मालती। मालती जो है रोज कहानी की नायिका ही, आपने पहले ही पढ़ लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, शेखर एक जीवनी में के संबंध में सही कथन नहीं है। अज्ञेय ने इसे आत्मजीवनी माना है, नहीं माना है इसने आत्मजीवनी। इसने सिर्फ इतना बोला कि भूमिका के लिए मैंने स्वयं को जरूर रखा, लेकिन ये मेरी आत्मजीवनी नहीं है। यह उपन्यास व्यक्ति के आंतरिक लोक के द्वंद्वों के साथ साथ अपने समय के वैचारिक द्वंद्वों से भी टकराता है। बिल्कुल सही बात है। लेखक ने इस उपन्यास को अपने युग और समाज का प्रतिबिंब माना है, सही है। फ्लैशबैक शैली में रचित है, सही है यहाँ तक। शेखर द्वारा जीवन की अंतिम रात में अपने समूचे जीवन अतीत को एक बार पुनः जी लेने का प्रयास दिखाया, बिल्कुल सही बात है। तो सत्तर का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इकहत्तरवां प्रश्न है यहाँ पर, मैं तर्क नहीं करता, काशी हो या अयोध्या, कुछ फर्क नहीं पड़ता, प्रस्तुत कथन किस नाटक का है? तो ये है आपका कौन सा, एक सत्य हरिश्चंद्र नाटक, इसको आपने देखना है। और एक सत्य हरिश्चंद्र नाटक के लेखक कौन है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि ये आपके पाठ्यक्रम में भी शामिल नाटक है। आवारा मसीहा नामक जीवनी किसके आग्रह पर लिखी गई थी? तो यहाँ पर ये यशपाल जैन के आग्रह पर लिखी गई थी, लेकिन यशपाल जैन को भी किसने प्रेरित किया था ये आपको बताना है। ठीक है, नाथुराम प्रेमी, ओके। चलिए अगला प्रश्न है यहाँ पर, प्रथम भारतीय आदिवासी कवयित्री कौन है? ये थी सुशीला सामंत, इसको आप याद रखिएगा। जितने भी ये नाम हैं ये आदिवासी लेखकों के ही नाम यहाँ पर, लेखिकाओं के ही नाम रखे गए हैं। ठीक है, तो 73 का ऑप्शन नंबर बी आपका ठीक हो जाएगा, एक बार इसको देखिएगा। सही मिलान नहीं है, निर्णय के क्षण में विवेक और मर्यादा व्यर्थ सिद्ध होते आए हैं सदा, धृतराष्ट्र। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यही हो जाएगा, देखना कि ये धृतराष्ट्र का नहीं है, ये गांधारी का कथन है, इसको आप देखिएगा। ज्ञान जो समर्पित नहीं है अधूरा है, मनोबुद्धि तुम अर्पित कर दो मुझे, विदुर ने कहा है। ज्ञान की बात कौन कहता है? विदुर भी ज्ञानी था। अस्त्र रहेंगे तो उपयोग में आएंगे ही, ये प्रहरी कहते हैं, एक प्रहरी जब दूसरे प्रहरी से कह रहा था, कहता है वध मेरे लिए, मेरे लिए नहीं नीति है, वह है अब मनोग्रंथि अश्वत्थामा। तो ये सही है, ये वाला कथन जो है इसमें क्या हो जाएगा, सही मिला हुआ नहीं है, ये गांधारी का कथन हो जाएगा, इसका भी आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। मातुल किस नाटक का पात्र है? तो ये था आषाढ़ का एक दिन। आषाढ़ का एक दिन किसका नाटक है ये भी आपको बताना है, और ये कब लिखा गया था इसको भी बताइएगा। मार्क्सवादी चिंतक नहीं है, तो मार्क्सवादी चिंतक जो है ये मैकडूगल नहीं है। मैकडूगल जो थे ये क्या थे? ये थे आपके मनोविश्लेषणवादी, इसको आपको बताना था। निम्नलिखित में से जैक देरिदा की कृति कौन सी नहीं है? ये है the fashion system. The fashion system Roland Barthes, इसको भी आप एक बार जरूर देखिए। बाकी सारी इसकी रही हैं speech and phenomena, the end of Memnon, right and difference. एक और रचना थी इसकी ऑफ ग्रामेटोलॉजी, उसको भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आता है, कल्पना के संबंध में कॉलरिज का कथन कौन सा सही नहीं है? सॉरी नहीं है, कॉलरिज का कथन कौन सा नहीं है? पागल, प्रेमी और कवि तीनों कल्पना से ओतप्रोत रहते हैं, बिल्कुल नहीं, नहीं है इसका ये कथन। कल्पना जिसे सुंदर समझती है वह अवश्य ही सत्य होगी, नहीं होगा। मानसिक रूप विधान ही कल्पना नहीं है, यानी कि कोई भी चीज़ यहाँ पर नहीं है। उपरोक्त सभी जो हैं ये क्या हैं? ये इसके कथन नहीं है। चलिए अब ये हैं किसके, ये आपको बताना है। अब कल्पना के संदर्भ में लेखकों के जो मत रहे हैं। प्लेटो के अनुसार काव्य के कितने भेद हैं? प्लेटो के अनुसार जो है काव्य के केवल तीन ही भेद माने जाते हैं, ठीक है। उसको आपको बताना है कि वो कौन-कौन से भेद रहे हैं और इसने सत्य को भी तीन गुना दूर माना है वास्तविकता से, वो भी आप एक बार जरूर देखिएगा। तुम तो निखबक गंवार हो पंक्ति में कौन सा दोष विद्यमान है? तुम तो निखबक गंवार हो, इस पंक्ति में कौन सा दोष है? तो यहां पर है ग्रामत्व दोष। ग्रामत्व दोष का मतलब होता है जहां पर ग्रामीण शब्दों का क्या रहते हैं, प्रयोग ज्यादा रहता है। तो निखबक शब्द यहां पर आया है, देखना ये क्या है आपका गंवारू शब्द है, यानी कि गंवार ग्रामीण शब्द रहा है। श्रुति कटुत्व जहां पर सुनने में अच्छा ना लगे, श्रुति कटुत्व दोष होता है। च्युत संस्कृति दोष माना जाता है जहां पर व्याकरणिक दोष हो जाता है, उसको आप च्युत संस्कृति दोष हो जाएगा। क्लिष्टत्व दोष जहां पर क्लिष्ट शब्दों का इस्तेमाल जो है किया जाता है। तो काव्य दोषों से संबंधित प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। तो ये थे अस्सी प्रश्न। I hope कि आपने इन अस्सी प्रश्नों से जरूर कुछ ना कुछ चीजें सीखी होंगी एंड ये आपके एग्जाम में आपकी सहायता करेंगे, I hope. And आप सभी के लिए बेस्ट विशेस Hindi Sahitya Warta परिवार की तरफ से। एंड अच्छे से आप अपना एग्जाम कीजिए और पॉजिटिविटी के साथ इस एग्जाम को दीजिए। I hope कि सबका एग्जाम आपका अच्छा रहेगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।